नमस्कार दोस्तों, NIFTY चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने कहा था और आपको समझाया था कि आपने अब डॉलर इंडेक्स पर ही अपनी नज़र रखनी है। जैसे जैसे ये बढ़ेगा वैसे वैसे मार्केट गिरेगी, जैसे जैसे ये नीचे आएगा वैसे वैसे मार्केट उठेगी। तो डॉलर इंडेक्स काफ़ी इम्पोर्टेंट है हमारी इंडियन इकॉनमी के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ इंपोर्ट ज़्यादा होता है और एक्सपोर्ट कम है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से ज़्यादा है, तो इसलिए ट्रेड डेफिसिट बढ़ेगा और उसके साथ साथ जो कच्चा माल आता है वो भी सारा इंपोर्ट होता है काफ़ी कई चीज़ों में, जैसे पाम ऑयल वगैरह और भी कई चीज़ें हैं और क्रूड है। तो ये सब चीज़ें अब आ, हमारी इंडियन इकॉनमी पर असर डालेंगी। आपको पता ही है कि तेल हर चीज़ में पड़ता है, जैसे कोई बिस्किट हो गया, कुछ हो गया, तो इन चीज़ों का हमारी इंडियन इकॉनमी पर असर पड़ेगा। तो यही कारण है कि मार्केट बड़ी तेज़ी से गिर रही है। दूसरा जो डाउ है, दूसरा जो रीज़न सबसे बड़ा, सबसे बड़ा नहीं सेकंड सबसे बड़ा, कि डाउ ने अपना इम्पोर्टेंट लेवल 29,644 तोड़ा। उसको हालांकि संभालने की कोशिश तो पूरी पूरी हो रही है। कल 29,240 तक इसने डिप लगाया, पर मार्केट ने पूरी पूरी कोशिश की कि किसी तरह हम इसे बचा लें, तो बचाने की पूरी पूरी कोशिश है। अब मंडे को ये देखना बहुत ज़रूरी है कि क्या ये 29,650 के ऊपर ट्रैवल करता है या 29,600 या 500 के नीचे ट्रैवल करता है। अगर इसने नीचे ट्रैवल करना शुरू कर दिया तो धीरे धीरे ये कहाँ जाएगा। टेक्निकली इसका जो टारगेट निकलता है वो सीधा जाके निकल रहा है 27,150। तो ये एक 2000 पॉइंट दूर के लक्ष्य की ओर बढ़ जाएगा। तो इस तरह से 2000 पॉइंट और टूटने के आसार बढ़ जाएंगे। तो यही कारण है कि हमारी NIFTY और bank NIFTY दोनों ही टूटे। bank NIFTY 41,150 के नीचे मैंने कहा था कि पुट बाय करना और नीचे 39,450 मिला। हालांकि यहाँ पर मैंने एक बार बाय करने के लिए जरूर कहा था और आपने देखा होगा कि मार्केट यहाँ रुकी भी, संभलने की कोशिश की पर नहीं, नहीं संभली, क्योंकि डॉलर इंडेक्स बढ़ता चला गया। तो यहाँ पर हमारा 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस जरूर हिट हो गया, पर कुल मिला के हमें लगभग 500-600 पॉइंट का प्रॉफिट कम से कम इसमें हुआ। दूसरा आता है NIFTY. NIFTY भी देखें तो 17,430 के नीचे मैंने कहा था कि पुट बाय कर लेना, तो यहाँ आपको नीचे जो ग्रीन लाइन मैंने दी थी 17,334 एग्जैक्टली वही हिट हुआ, जो कि 50 एमा के पास है। तो इस तरह से 50 एमा के पास ही हमारी मार्केट ने क्लोजिंग दे दी।
तो इसमें भी हमें 100 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। तो जो दर्शक अभी अभी नए आए और वो भी चाहते हैं कि हमें भी इसी तरह से प्रॉफिट हो, तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है उसे ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि वहाँ पर भी हम खूब सारी नॉलेज देते हैं ताकि आपको मार्केट खुलने से पहले ही पता चल जाए कि अब आपने करना क्या है। उसके अलावा नीचे डीमैट अकाउंट के लिंक दिए हैं जो कि फ्री में खुलेंगे और उसके साथ साथ वो बड़ी कंपनीज है जिनके सर्वर भी काफ़ी फास्ट है और ए एम ओ ऑर्डर भी बड़ी जल्दी पड़ता है। तो इन कंपनियों में अपना अकाउंट खोलिए और ट्रेडिंग को एंजॉय कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो आइए अब हम आते हैं bank NIFTY में कि ऐसे कौन से लेवल हैं मंडे के लिए कि जिसके ऊपर हमें कॉल और जिसके नीचे हमें पुट बाय करनी। देखिए एक क्लियर कट चीज़ क्लियर है कि जब तक 20 एम और 10 एम के नीचे, सॉरी 20 एम और 10 एम के ऊपर bank NIFTY निकल नहीं जाती तब तक आपने कोई भी कॉल बाय नहीं करनी। तो 40,600 के ऊपर ही आपने कॉल बाय करनी है, 40,400 के स्टॉप लॉस के साथ 20,400 की सीई टारगेट रहेगा 40,800, 900, 41,150 और 41,300। ये देखिए, ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये 40,600 के ऊपर ये पूरा आप स्क्रीनशॉट, ये पूरी ट्रेड है एक तरह से 40,400 से 41,300 की। तो इस ट्रेड को आप स्क्रीनशॉट लेके अपने आप संभाल भी सकते हैं। दूसरा, अब देखिए पुट के तो चांसेस हैं ही, मार्केट तो गिरेगी लग रहा है, और लग भी क्यों रहा है क्योंकि इसने ट्वेंटी एम आ फिफ्टी एम आ दोनों तोड़े हैं, टेन एम और ट्वेंटी एम आ दोनों तोड़े हैं और नीचे टारगेट क्या है फिफ्टी एम आ, फिफ्टी एम आ की ओर धीरे धीरे मार्केट ये जा रही है। Bank Nifty specially, bank Nifty देखिए NIFTY से ज़्यादा कमज़ोर है। तो अब हमने पुट कहाँ बाय करनी है, तो 39,300 के नीचे ये जो मैंने स्टार लगाया है इसके नीचे पुट बाय करनी है 39,400 के स्टॉप लॉस के साथ। ये मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपका ये लेवल आ जाए। ये देख 29,300 के नीचे पुट बाय करनी है 29,400 के स्टॉप लॉस के साथ, और 100 का स्टॉप लॉस हो गया, नीचे 38,848 और 38,800। ये पूरी ट्रेड यहाँ आ गई पुट की। तो यहाँ आपने पुट बाय करनी है 39,400 की, स्टॉप लॉस भी 39,400, नीचे टारगेट 38,800 का। और ये क्यों है, क्योंकि 38,800 पे हमारा है यहाँ पे 50 एम आ। तो यहाँ पर जैसे ही bank NIFTY आए तो एक बार कॉल जरूर बाय करनी। देखिए चाहे कि जितनी मर्जी सेंटीमेंट नेगेटिव हो, तो हमने हर एम आ पे कोशिश जरूर करनी है कि एक बार रिस्क जरूर लेना है, चाहे हमारा पचास सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस हिट ही हो जाए, तो कोशिश जरूर करनी है, क्योंकि यहाँ से हमें एक साथ सीधे 1000 पॉइंट का प्रॉफिट भी तो हो सकता है कॉल में। तो इसलिए 38,800 के स्टॉप लॉस के साथ ना, 38,700 के स्टॉप लॉस के साथ 38,800 के आसपास इस एरिया में Thirty eight thousand eight hundred, thirty eight thousand eight fifty के एरिया में आपने कॉल बाय करनी है। स्टॉप लॉस लगाना है thirty eight thousand seven hundred का। ऊपर के आपको वापस ये सारे टारगेट मिल सकते हैं। तो ये आप ये टारगेट का स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ये पूरी ट्रेड इसमें आ गई, तो इसका आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, तो ये लेवल आपके काम आए। तो इस तरह से ये है bank NIFTY का ट्रेड सेटअप। अब हम आते हैं NIFTY पर कि NIFTY पे ऐसे कौन से लेवल हैं जिसके ऊपर कॉल और जिसके नीचे पुट बाय करनी चाहिए। उससे पहले हम स्टॉक देख लेते हैं। आयशर मोटर जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है चार्ट पे और three thousand six seventy three पे लिया, three thousand six eighty eight, यहाँ पे फिर से हमें लगभग 15 पॉइंट का, ये 15 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। और अगर किसी के पास होल्ड है तो रखिए, नीचे स्टॉप लॉस बनाए रखिए three thousand five eighty two का। दूसरा जो स्टॉक है वो टाइटन, तो टाइटन का भी चार्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, रीज़न भी काफ़ी बड़ा है कि दिवाली आने वाली है, तो इसके, इसमें रेट इसका ये स्टॉक तो ऊपर जाएगा ही जाएगा क्योंकि ख़रीदारी काफ़ी होती है गहनों की। तो 2650 का स्टॉप लॉस बनाए रखें और ऊपर का टारगेट 2860 इंटैक्ट है। तीसरा जो स्टॉक है ब्रिटानिया, ब्रिटानिया में तो हमें टारगेट भी मिला, हालांकि मार्केट इतनी नेगेटिव थी पर चार्ट इतना स्ट्रॉन्ग था कि हमें 3800 पे लिया और 3850 मतलब 50 पॉइंट का प्रॉफिट हमें इसमें हुआ। तो कल के लिए जो तीन स्टॉक हैं उसमें सबसे पहले है नौकरी। नौकरी जो कि IT stock जिनके गिरने के चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि ये पूरी तरह से डाउ पर डिपेंड है, यूएस पर डिपेंड है। तो 3987 तक कोई भी जंप आए आपने सेल करना है। 4070 का स्टॉप लॉस, टारगेट 3821, 3773, 3644 और 3530 तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। ये आप स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो स्टॉक है वो है गोदरेज प्रॉपर्टी। गोदरेज प्रॉपर्टी का भी कोई भी उछाल आए तो आपने सेल करना है 1283 तक और स्टॉप लॉस 1313 और टारगेट डबल वन सिक्स सेवन और डबल वन थ्री वन तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। तीसरा जो स्टॉक है वो है J S W steel. J S W steel भी ये देखिए राउंडिंग पैटर्न बना रहा है, इनवर्स राउंडिंग पैटर्न, तो इस पर भी इसने ब्रेकआउट, ये एक यहाँ पे कंप्लीट होता है राउंडिंग पैटर्न 675 पे, तो 675 तक कोई भी उछाल आए सेल कीजिए। 680 का स्टॉप लॉस, टारगेट 669, 662 और 654 तक के मिल सकते हैं। तो ये तीनों स्टॉक जो टेक्निकली काफ़ी वीक हैं। तो आइए अब हम बढ़ते हैं NIFTY की ओर। NIFTY में देखिए वोलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा है, तो ये पुट वालों के लिए काफ़ी अच्छा है। पुट लेना आजकल अच्छा रहेगा, जितना इंडिया विक्स बढ़ता है उतना पुट में ट्रेड करें तो वो अच्छा रहेगा। अब क्रूड सस्ता हो गया पर इसका कोई फ़ायदा नहीं जब डॉलर इंडेक्स बढ़ रहा है। तो Ten year bond rate three point six eight seven थोड़ी सी हल्की हुई है, तो ये बुल्स के लिए अच्छा है। और डॉलर इंडेक्स तो हमने डिस्कस कर ही लिया है। F I D I data जो कि काफ़ी ख़तरनाक है, तीन हज़ार करोड़ का कैश में बेचा, तीन हज़ार करोड़ का इंडेक्स में बेचा, मतलब पूरी तैयारी है मार्केट के नीचे जाने की, और ऐसा दिख रहा है क्योंकि एफ आई इंडेक्स को काफ़ी भारी भरकम बेच के गए, मतलब अभी उनके टारगेट और भी हैं। एक्चुअली bank NIFTY ज़्यादा वीक है तो उनके टारगेट bank NIFTY में ज़्यादा नीचे के हैं, NIFTY फिर भी संभलने के चांसेस ज़्यादा है। तो अब हमने करना क्या है, सबसे पहले तो हम पुट देखते हैं। देखिए सत्रह दो सौ पचास के नीचे अगर गैप डाउन खुले तो तब आपने NIFTY की पुट बाय करनी है सत्रह तीन सौ की, और सत्रह तीन सौ का ही स्टॉप लॉस लगाना है सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का, और टारगेट रखना है ये seventeen thousand two hundred, seventeen thousand one fifty four, seventeen thousand one one five और सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का। अब ये देखिए कि जैसे ही seventeen thousand, seventeen thousand one hundred आएगा, यहाँ पे हंड्रेड एम भी है, तो यहाँ पे आपने कॉल बाय करनी है सेवनटीन थाउजेंड स्टॉप लॉस के साथ, और ऊपर टारगेट seventeen thousand one twenty, one fifty, two hundred वापस आपको मिल सकते हैं। मतलब यहाँ से पहले तो आपने पुट बाय करनी है, फिर यहाँ से आपने कॉल बाय करनी है। क्यों? क्योंकि सेवनटीन थाउजेंड पर ज़बरदस्त पुट राइटिंग हो रही है। ये देख इक्यावन लाख का पुट राइटर वहाँ खड़ा है और वहाँ पर कोई भी कॉल राइटर इतना अग्रेसिव नहीं है। कॉल राइटिंग इतनी अग्रेसिव कहाँ पे है, सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड से शुरू हो जाती है कॉल राइटिंग और सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक जा रही है, मतलब एटीन थाउजेंड तक जा रही है। तो अब हम आगे देखें, हमने इसमें भी कॉल तभी बाय करनी है जब हम सेवनटीन थाउजेंड फाइव सेवेंटी के ऊपर निकल जाए, तब तक आपने कॉल बाय नहीं करनी। क्यों? क्योंकि सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पर काफ़ी ज़्यादा कॉल राइटर, अगर ये ट्रैप हो गया तो ये समझ लीजिए कि सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड और फाइव हंड्रेड का कुल मिलाकर एक करोड़ कॉल राइटर ट्रैप हो जाएगा। तो ये दो कॉल राइटर अगर ट्रैप हो गए तो ये शॉर्ट कवरिंग आएगी जो हमें मदद करेगी सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और सेवन हंड्रेड को क्रॉस करने में। तो इस तरह की आपने स्ट्रेटजी रखनी है। इसमें सेवनटीन थाउजेंड फाइव सेवेंटी के ऊपर ही आपने कॉल बाय करनी है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की, स्टॉप लॉस भी सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का और टारगेट seventeen thousand six hundred, six thirty five, six seventy two और सेवन फिफ्टी तक के टारगेट आपको मिल सकते। तो पर नीचे मैंने पहले ही गया, पुट के चांसेस ज़्यादा हैं, कॉल के चांसेस तो काफ़ी कम है, फिर भी मैंने आपको बता दिए। नीचे कौन सी डिप बाय करनी है वो भी मैंने आपको बता दी सेवनटीन थाउजेंड के आसपास। तो ये था complete trade setup Nifty, bank Nifty और तीनों स्टॉक्स का। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।